हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी भी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश में एक बार फिर से मौसम बदलने वाला है और मध्य प्रदेश के कई इलाकों में दोस्तों जो है भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना। दोस्तों भले ही मध्य प्रदेश के अभी कई जिलों में दोस्तों भारी गर्मी पड़ रही है, लेकिन आपको बता दूं अगले चौबीस घंटों के दौरान मध्य प्रदेश में भारी मौसम में बदलाव और बारिश की संभावना है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपके यहाँ पर बारिश होगी कि नहीं, तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आप मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गाँव या शहर में रहते हैं, यानी कि आप मध्य प्रदेश में कहां पर रहते हैं, कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों अभी अभी मिली मौसम की ताजा जानकारी के मुताबिक अगले 24 से 48 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश में भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा और आगामी 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश में जो है बताया जा रहा है कि झमाझम बरसात होगी। बताया जा रहा है कि शहडोल, जबलपुर, भोपाल, होशंगाबाद, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर और चंबल संभाग के जिलों में गरज चमक के साथ बरसात हो सकती है। वहीं बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, नीमच, रीवा, सतना जिलों में भारी से भारी वर्षा के आसार जताए जा रहे हैं, यानी कि काफी ज्यादा जगहों पर भारी बारिश होगी और बारिश के इंतजार कर रहे लोगों को जो है काफी ज्यादा जगहों पर मध्य प्रदेश में जो अब गर्मी से थोड़ी राहत और छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। भले ही दोस्तों जो है अभी कई जगहों पर भारी गर्मी पड़ रही है और बताया जा रहा है कि मौसम विभाग के मुताबिक मध्य प्रदेश में हाल ही में हुई बारिश और काफी ज्यादा जगहों पर जो है लोगों को जो है सूखे के हालात में देखने को मिल रहा है और बताया जा रही है काफी अधिक बारिश होने के बाद भी अभी मौसम पूरी तरह से साफ है। पिछले कई दिनों के दौरान दोस्तों इतनी अच्छी बारिश मध्य प्रदेश में अब तक जो है लगभग छह सौ पचासी पॉइंट पांच मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है, जबकि इस अवधि में दोस्तों सामान्य बारिश का आंकड़ा जो है सात सौ आठ मिलीमीटर होना चाहिए था। इस हिसाब से देखें तो मध्य प्रदेश के कई जिलों में दोस्तों जो है इतनी ज्यादा बारिश और बाढ़ आने के बावजूद भी जो है औसतन सामान्य से तीन फीसदी कम बारिश हुई है। और बता दें कि मध्य प्रदेश में चौदह जिले में अब तक सामान्य से बीस से लेकर तैंतालीस फीसदी जो है बारिश कम दर्ज की गई है। वही दोस्तों मध्य प्रदेश मौसम विभाग के अनुसार बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में जो है सूखा संभावित जिलों में बारिश की उम्मीद पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है। बंगाल की खाड़ी में एक नया फिर से कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना बन रही है, जिसकी वजह से दोस्तों जो है अगर ये कम दबाव का क्षेत्र बनता है तो बताया जा रहा है कि आगामी दो दिनों के बाद जो है काफी ज्यादा जगहों पर दो या तीन दिन के अंदर अंदर मध्य प्रदेश के अधिकतर जिलों में तेज बारिश हो सकती है। और मौसम विभाग का मानना है कि अगर परिस्थितियां सामान्य नहीं है तो मध्य प्रदेश में जो है काफी ज्यादा जगहों पर सूखाग्रस्त जो है काफी ज्यादा जगहों पर देखने को मिल रहा है और बताया जा रहा है कि कई जगहों पर भारी गर्मी और जो है सूखे की चपेट में देखने को मिल रहे हैं। मध्य प्रदेश में बताया जा रहा है कि चौदह जिले ऐसे हैं जहां पर सामान्य से कम बारिश दर्ज की गई। इनमें दोस्तों इंदौर, धार, बड़वानी, खरगोन, बुरहानपुर, हरदा, दमोह, पन्ना, कटनी, जबलपुर, सिवनी, बालाघाट जैसे जिले शामिल है। और आगामी बनने वाले कम दबाव के क्षेत्र की वजह से मध्य प्रदेश में इन सभी जिलों में अच्छी बारिश का अनुमान लगाया जा रहा है। लेकिन दोस्तों यह अनुमान है हो भी सकता है और नहीं भी। बताया जा रहा है कि कई इलाकों पर जो है भारी गर्मी भी काफी ज्यादा देखने को मिल रही है और कई जगहों पर तो दोस्तों जो है सूखे की हालात भी काफी ज्यादा है। वही दोस्तों मध्य प्रदेश में बताया जा रहा है कि पिछले कई दिनों से दोस्तों जो है बारिश का सिलसिला पूरी तरह से जो है थम गया है और राजधानी भोपाल समेत कई जिलों में धूप जो है काफी ज्यादा देखने को मिल रही है। वही दोस्तों बात करें आज के घर बैठो जीतो इनाम है, तो आज का सवाल है दोस्तों आपके पास कौन से कंपनी का फोन है, यानी कि दोस्तों Vivo, Oppo, Redmi, Realme, Nokia, Samsung, Apple या अन्य कौन सी कंपनी का फोन आपके हाथ में अभी है, कमेंट करके बताएँ और कमेंट करने वाले लकी विनर को मिल सकता है तीन महीने के लिए जियो एयरटेल आइडिया वोडाफोन रिचार्ज बिल्कुल फ्री। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि आपके पास कौन से कंपनी का फोन है। वही दोस्तों बताया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में जो आगामी दो से तीन दिनों के दौरान काफी ज्यादा जगहों पर मौसम बदलेगा। मौसम विभाग के अनुसार नीमच, दतिया, मुरैना, मंदसौर, भिंड, शिवपुरी, झाबुआ, शाजापुर, आगर, मालवा, बैतूल, राजगढ़, छिंदवाड़ा और नरसिंहपुर जिलों में बिजली चमकने के अलावा बादल गरजने के साथ ही छिटपुट संभावना बारिश की बनी हुई है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश के शाजापुर, देवास, नीमच, मंदसौर, ग्वालियर, उज्जैन, श्योपुर, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, गुना, भिंड, आगर, मालवा, मुरैना और रतलाम में बारिश के आसार जताए जा रहे हैं, लेकिन एकदम कम से कम है दोस्तों, बहुत कम देखने को मिलेगा। और मौसम विभाग के द्वारा ताजा जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान जो है काफी मौसम बदल सकता है और कई इलाकों पर छिटपुट के साथ अच्छी बारिश की संभावना भी जताई जा रही है। पिछले चौबीस घंटों के दौरान दोस्तों जो है बताया जा रहा है कि कई जगहों पर जो है इकतीस पॉइंट आठ उमरिया, मलाजखंड में चार पॉइंट तीन, खजुरा में चार, भोपाल में तीन पॉइंट तीन, सतना में दो, टीकमगढ़ में दो, नौगांव में एक पॉइंट चार, रतलाम में एक मिलीमीटर जो है बारिश दर्ज की गई। जबकि दोस्तों जबलपुर में बूंदाबूंदी हुई और मौसम विज्ञान के मुताबिक बताया जा रहा है कि जो है रीवा एवं शहडोल संभाग के जिलों में कुछ स्थानों पर वर्षा या गरज चमक के साथ बहुत सारे पड़ सकती है आज रात तक। और इसके अलावा सागर, जबलपुर, भोपाल, होशंगाबाद, ग्वालियर एवं चंबल संभाग के जिलों में तथा बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, नीमच एवं मंदसौर जिलों में कहीं कहीं पर बौछारें पड़ने की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग के मुताबिक दोस्तों बताया जा रहा है कि मानसून ट्रफ के दोनों छोर जो है वर्तमान में हिमालय की तराई पर है। साथ ही दोस्तों मध्य प्रदेश में किसी की भी जो है वेदर सिस्टम के सक्रिय नहीं रहने की गतिविधियां लगभग थम गई है। हालाँकि दोस्तों जो है आज से जो है बंगाल की खाड़ी में हवाओं के ऊपरी भाग में एक सिस्टम बन रहा है, लेकिन इसके प्रभाव से बताया जा रहा है कि पूर्वी मध्य प्रदेश में कहीं कहीं पर बहुत सारे पड़ सकते हैं और कहीं कहीं पर बारिश भी हो सकती है और बारिश की गतिविधियों में जो है तेजी आने लगेगी अगले चौबीस अड़तालीस घंटों से लेकर दो दिन के अंदर अंदर कई जगहों पर छिटपुट के साथ अच्छी बारिश भी हो सकती है, जिससे थोड़ी बहुत जो है गर्मी से राहत मिल सकती है मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर। लेकिन दोस्तों बताया जा रहा है कि अभी भी कई जगहों पर भारी गर्मी का प्रकोप देखने को मिल रहा है और मध्य प्रदेश के कई इलाकों पर जो है भारी से भारी गर्मी पड़ रही है। वहीं दोस्तों बात करें मध्य प्रदेश के एक एक जिले की, यानी कि मध्य प्रदेश के सभी जिलों में जो है एक एक जिले का मौसम कैसा रहेगा, तो मैं आपको बता दूं अगले चौबीस अड़तालीस घंटों के दौरान खंडवा में जो है काफी ज्यादा जगहों पर मौसम बदलेगा और आने वाले सोमवार, मंगलवार, बुधवार और गुरुवार को अच्छी खासी बारिश हमें देखने को मिलेगी खंडवा में। वहीं दोस्तों देवास की बात की जाए तो देवास में दो दिनों के दौरान अट्ठाईस के करीब तापमान रहेगा, लेकिन दोस्तों आने वाले रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार को भारी से भारी बारिश की संभावना और देवास में मौसम काफी ज्यादा ठंडा और सुहावना होने की संभावना काफी अधिक है। वहीं राजगढ़ की बात की जाए तो राजगढ़ में तीन दिनों के दौरान बादल छाए रहेंगे, कई जगहों पर तीस इकतीस के करीब तापमान देखने को मिलेगा, लेकिन आने वाले रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार को भारी बारिश और बिजली चमकने के आसार काफी अधिक है। कई इलाकों पर मौसम पूरी तरह से जो है बदल जाएगा और भारी से भारी बारिश होगी। वहीं शाजापुर की बात की जाए तो शाजापुर में तीन दिनों के दौरान भारी मौसम में बारिश और बदलाव देखने को मिल रहा है और अगले दो से चार दिनों के दौरान भारी बारिश होगी शाजापुर में, जिससे मौसम जो है काफी ठंडा सुहावना हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अभी भी कई इलाकों पर दोस्तों जो है बारिश के हालात जो है शाजापुर में बने हुए हैं। वही दोस्तों बात करें सीहोर की तो तेज हवाएं चल रही है, तीस के नीचे तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है दोपहर के समय और आने वाले जो है रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार को अच्छी खासी बारिश और बिजली चमकने के आसार काफ़ी अधिक है और सीहोर का मौसम जो है काफ़ी ठंडा सुहाना होते हुए हमें देखने को मिलने वाला है। वहीं दोस्तों रायसेन की बात की जाए तो रायसेन में तीन दिनों के दौरान जो है बारिश ज़रूर होगी, लेकिन छिटपुट तरीके से होगी। भारी बारिश की उम्मीद बहुत कम है और आने वाले तीन दिनों के बाद जो है आने वाले सोमवार, मंगलवार, बुधवार और गुरुवार को और शुक्रवार को भारी से भारी बारिश और बिजली चमकेगी, जिससे रायसेन में मौसम जो है काफ़ी ठंडा सोना हो जाएगा और रायसेन का मौसम पूरी तरह से बदल जाएगा और रायसेन में भारी बारिश की संभावना भी देखने को मिल सकती है। वहीं छिंदवाड़ा की बात की जाए तो दोस्तों छिंदवाड़ा में जो है पूरे सात दिनों तक भारी बारिश की उम्मीद जताई जा रही है और सात दिनों के दौरान जो है छिंदवाड़ा में काफ़ी ठंडा सोना मौसम देखने को मिलेगा और छिंदवाड़ा में भारी बारिश भी हो सकती है। वहीं इंदौर की बात की जाए तो इंदौर में तीन दिन के अंदर अंदर छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी और कई इलाकों पर इंदौर में पूरी तरह से मौसम बदल जाएगा। आने वाले सोमवार, मंगलवार, बुधवार और गुरुवार को अच्छी खासी बारिश भी जो है इंदौर, मध्य प्रदेश में हमें देखने को मिल सकती है। वही दोस्तों, इंदौर के साथ साथ बात करें राजधानी भोपाल की तो भोपाल में पिछले दो दिनों के दौरान मौसम शुष्क बना हुआ है, कई जगहों पर तेज हवाएं चल रही है। लेकिन दोस्तों, आने वाले चौबीस घंटों के दौरान मौसम बदलेगा और रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार तक भारी मौसम में बदलाव और बारिश की उम्मीद जताई जा रही है और तापमान जो है दोपहर के समय में भी लगभग तीस के नीचे आ जाएगा और काफ़ी ठंडा सोना भोपाल का मौसम होने वाला है अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के बाद। वहीं कटनी की बात की जाए तो कटनी में दोस्तों चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान छिटपुट के साथ अच्छी बारिश होगी। आने वाले रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार और जो है काफ़ी ज़्यादा ये यानी कि लगभग दो दिन के बाद जो है पूरे एक सप्ताह तक भारी बारिश के अनुमान जताए जा रहे हैं और बताए जा रहे हैं जहाँ पर चौंतीस के करीब तापमान है, वो सीधा घर कर जो है तीस के नीचे आ जाएगा। वहीं मंदसौर की बात की जाए तो मंदसौर में भी भारी मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों से लेकर बहत्तर घंटे के बीच। आने वाले सोमवार, मंगलवार, बुधवार को अच्छी खासी बारिश होगी और मंदसौर का मौसम काफ़ी ठंडा सुहाना हो जाएगा और तीस के नीचे अट्ठाईस के करीब तापमान आ जाएगा। दोपहर के समय में भी भारी ठंड का प्रकोप और बारिश देखने को मिल सकती है मंदसौर में। वहीं दतिया मध्य प्रदेश की बात की जाए तो दतिया में थोड़ी गर्मी ज़्यादा है, लेकिन बताया जा रहा है कि आने वाले सोमवार, मंगलवार, बुधवार को अच्छी खासी बारिश होगी, जिससे मौसम काफ़ी ठंडा सोना हो जाएगा। और पूरे एक सप्ताह में दोस्तों अगले चौबीस से लेकर तीन दिनों के दौरान, जो चौबीस घंटे से लेकर तीन दिनों के दौरान भारी मौसम में बदलाव और दतिया में जो है भारी बारिश की संभावना भी बनी हुई है। वही दोस्तों बात करें ग्वालियर मध्य प्रदेश की तो ग्वालियर में तीन दिन के बाद जो है यहाँ पर भी मौसम बदलेगा, जहाँ पर पैंतीस के ऊपर तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है ग्वालियर में। आने वाले सोमवार, मंगलवार और बुधवार को अच्छी बारिश होगी और बिजली भी चमकेगी, जिसके साथ ग्वालियर का मौसम पूरी तरह से गिरकर तीस के नीचे आ जाएगा। वहीं भिंड मध्य प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ पर भी पूरे एक सप्ताह के दौरान भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है और छतरपुर में भी दोस्तों जो है पूरे एक सप्ताह के दौरान जो है तीन दिन के अंदर अंदर भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है काफी अधिक। तो यह था दोस्तों मध्य प्रदेश का मौसमी सिस्टम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।